बिस्मिल्लाहिर्रह्मानिर्रहीम तो आप सब समझ जाएगे अगर मैं आपको समझ दीजी एक गिफ्ट लाके दूँ मैंसे दे नहीं रहा हूं जोकिंग लीवल रहा हूं एक गिफ्ट लाके दूँ और मैंने वह अमेरिका से लाया ठीक है और एक ऐसा ब्रैंड है जो इंडिया में चलता नहीं और आपको लाके दिया तो आप क्या बोलेंगे अरे यार चाइना का दिख रहे है समझ में है चुकि आपको इसका इंपर्डंस नहीं मालनों ब्रैंड इंडिया में चलता नहीं बाथ अले चॉकिए आपको अमेरीका में का जो नसुकि आ बेनुदा तो इंडिया में तो आप जैसा जिसको आप आप अबर लोड़े या लाके देदी ए अग्दम आपको फख्र महशस होता होता और अपसामने लाक होता जो छोपा रहे थे और को बला रहे हैं तो नहीं समझता है मिया जाओ यह अमरीका का ब्रैंड है तो मुझने देखे नहीं थे तुम को क्या हो भान को बंगा नहीं हो तो किसी भी चीज की नहीं लगा रहा रहा है। आप पहले इंपॉर्डेंस और आप अपने देखेंगें और आप के लिए जवानी बोलते हैं ृूट यूथ बोलते हैं। इसका इंपॉर्डेंस किया है। नबीयर्युक्रम ﷺ फर्माते हैं, जाम तिर्मेजी की रुआयत है, हदीस की एक किताब है, उसमें सेंच हैं, नरेशन से, प्रॉफिट की, तो उसमें एक हदीस है, पांच चीजों को पांच चीजों से पहले कर लो, 5 before 5 5 को 5 से पहले कर लो मतलब 5 चीज़ों से पहले 5 चीज़ों करना है वरना आप नुकसान में रहेंगे 5 before 5 बोल के लिए हदिस बहुत मशूर है 5 से पहले 5 क्या है सुनी पहला सहत का सही फाइदा उठा लो बीमारी से पहले 5 before 5 में 1st क्या है सहत का हेल्थ का सही फाइदा उठा लो इससे पहले कि आप बीमार हो जाए मतलब यूथ का सही फाइदा उठा लो इससे पहले कि आपकी एज हो जाए और एज जब हो जाती है आपकी बीमार हो जाते है 2 उसके अंदर का कि मालदारी को गरीमत जमल लो गरीम होने से पहले मतलब आपके पास आगर पैसा है तो सही इस्तिमाल कर लो इससे पहले कि फिर आप गरीब हो जाए पैसा मतलब खर्च हो जाए थर्ड का खाली वक्त को गलीमत जान लो इससे पहले कि आप मस्रूफ हो जाए खाली वक्त समझते हैं, एम्टी टाइम है, लीजर टाइम है आपके अस्पास करने के लिए उसको फाइदा उठा लीजिए चलिए, इससे पहले कि आप क्या हो जाए, बिजी हो जाए, जैसा कि आपके अपके अच्छ बहुत खाली वक्त होता है, जब आप बड़े हो आपके शादी हो जाएंगे, निकाह हो जाएंगा, फिर आपको टाइम नहीं बिलेंगा इसलिए कि आपकी जिम्मेदारियां भी बच्चे वालदायन की बीमारियां और बहुत सारे चीज़े आप पर जिम्मेदारी जैसे आपके डैड़ी अभी करता है, आपको करना पड़ और फिफ्ट कहा, जिन्दगी का सही फाइदा उठा लो इससे पहले कि आप मर जाएंगे, तो फाइब बिफोर फाइफ, सब टाइम से रिलेटेड ही है, सहर, बिमारी से सहत का फाइदा उठा लो, पैसा, इसी तरह खाली वक्त, इसी तरह जवानी और इसी तरह जिन्दगी जिन्दगी वक्त है, जवानी वक्त है, खाली वक्त है, टाइम के बारे में त्री कोशन्स है, पांच में से तीन बाते टाइम की हैं, यह है इंपॉर्टन्स जवानी यूद का, दूसरा यह जामे तिरमेजी की एक हदीश है, उसमें आपसम फरमार कहा, आखिरत में मरने के आदम की आउलाद इन्सानों की ख़दम अल्लाके सामने जम जाएंगे, अल्लाके सामने खड़े होके जाएंगे, जब तक नहीं हलेंगे हिए जब तक के पांच documents के जवाब नहीं देंगे, five questions, why wao समझते हैं अरल test, oral सब क्यों होते है, oral सब क्यों होते है, orangakukan criseM औरम होती किसी को चकर आ रहा है डेजी नइसा कोई गिर जा रहा है किसी को उठा कि लाना पड़ा है और खु़ी बार बार जा कि आ रहा है यह होता है क्यों? औरल है वखे टीचर सामने होंगे अब वो टीचर कैसे क्या हृनु आप कितने बार जगड़े उनसे कितना बुरा बोले, उनको वो एक मसला खड़ावाए सामने है ना, एक बार ये बोल जिया था, दूसरे बार सुना नहीं था, अब टीचर बुरा बदला निकाले, और अरल, तो वाय वो, तो वैसी होने वाला है, खियामत के दिन भी हमारे साथ क्या होंगा, अल्लह ताल पुरे स्कूल लाइफ आप देखते हैं, keiga से उनको देखते हैं, first से उनसे पढ़ना सिखते हैं, to 10 तक उनसे चिकते रहते हैं, हिंदी चेक तर सुरू हो आप 10 तक उनसे सिकते हैं मातमाटिक्स आप का शूरू हो आप 4 से लेकर 10 तक आप उनसे सिकते। या फिर आपका English ल लाइचे लाइगें, किसी को लाइचे लाइचे लाइगें, अब सुचिए, Creator of the Universe, Allah ही सामने बठा हुआ है, इसको तो कोई चैलेंज यह नहीं है, कुछ भी नहीं बल सकते हैं, वो नाइन साफे भी नहीं करेंगा, यह बात भी बिल्कुल शॉर्ट है, ताय है, लेकिन हम नहीं इतनी कोतायां कर ली कि सामने जाना मुश्किल है हमारा, और five questions होने वाले हैं, सबको देना है, मुझे आपको non-muslim, मुस्लिम सबको देना है, first question, क्या होने वाला है, वो यह है, जिन्दगी कहां लगाई, age कहां डाली, life, first question, second question, जवानी कहां लगाई, जवानी youth, life का party है न, जिन्दगी का हिस्सा है, फिर भी question है, उस पे एक अलग से, जवानी कहां लगाई, आप जो फेस से जा रहे हैं, कहां लगाई, third question, इल्म कितना हसिल के और कितना मल किया, knowledge कितना gain किया, और कितना practice मिलाया उसको, fourth, माल कहां से कमाया, earnings कैसी की, और खर्च, कहां किया, तब आप की एज में आपके लिए क्या क्या है, जिन्दगी कहां लगाई, आप से यह हो रहा, चुकि आपका 10 गयर जिन्दगी का अच्छा सबर चले गया, जवानी कहां लगा, यह question भी आप से related ही है, इल्म कितना असिल क्या, कितना अमल क्या, यह भी related है, माल कहां से कमाया है, वो छोड़ दीजी अभी आप कमाते हैं लेकिन एक तो है, कहां खर्च की, अगर pocket money मिलती है, तो कहां लालते हैं, अगर गलत करते हैं, तो फिर पकड़ हो जाएंगी, अच्छा करते हैं तो, अल्ला ताला फाइदा भी देंगा, तो पांच सवालात के जवाब देना, उसमें से एक क्या है, जवानी फिर आगे नहीं तो, आगे आईए, यूथ जो होता है, जवानी जोती बहुत हैं फेस होता है, और नौजवान अगर कुछ करें तो सबको डर लगता है, और नौजवान कुछ करें तो सबको उमीदी भी रहती, होती है, यह कुछ कर सकते हैं, देखिये अग्जामपल देता, आप लोग इतने सारे बच्चे अगर यहां आते हैं, आयरसी में तो पूरे महले वाले देख रहे हैं, अरे अ यह क्या करने वाले, सब देख रही लेकिन ऐसे सौबड़ों को बुला लिए तो कोई कुछ डेंचन नहीं कर रहा हूं को उनसे पर वांग नहीं कर रहा हां लेकिन लोगों पता है बुडे लोग मिलेंगे गखशप करेंगे चाही पेंगे चलाएंगे उने वह ताख़त अब नहीं बागी कुछ तबदीली ला सके अच्छाई और बुराई दोनों की ताख़त नियान में बुराई करना चाहे भी तो नहीं कर सकते अच्छाई करना चाहे भी तो जिसम और हालात साथ नहीं देते लेकिन जब आप लोग समझो 10-20 जमा हो गए या आप से थोड़े बड़े 15, 16, 17 यर्स के अगर यूद 2, 4, 5, 10 जमा हो गए तो लोग फॉरण पॉलिस को फोन कर देते हैं इतने बच्छे जमा हो गए क्या है कि कुछ समझ में नहीं आरा मामला क्यों तो उनको पता है यूद्स कुछ तबदिली ला सकते हैं राइट डिरेक्शन में भी और रॉंग डिरेक्शन में भी इसलिए क्यों जमा हो गए तरह वेरिफाइब कर लो पहले तो आपके उमर का ये फायदा है आपकी एच का ये फायदा उठा सकते है ना तो खुरान में भी एक वाक है सुरह कहफ अगर आपने बढ़ा होंगा सुरह कहफ उसका आप ट्रांसलेशन पढ़िए सुरह कहफ में एक बादशा था और वो अपने आपको किंग जो था वो माबूद रब इलाह गौड बोलता था लेकिन चन नौजवान थे कितने उसकी का पराड़ शुरू होगी बहले फारण पकड़ के लाओ उसलिए कि यूद्स है नौजवाने कुछ भी कर सकते हैं उन्हें बहुत सलाई थे बहुत ताखत हैं वो भागे और जाके गुफा में चुप गए उससे सुरह कना सुरह कहफ का मतला होता ता के वार जाके चुप गए अब बहुत जाए और वो बहुत जमाना कुछ रिवायत माता तीन सो साल से ज़ादा लगा फिर वो किंग मर गया जनरेशन आफ्टर जनरेशन चले गई फिर बादमे उठे तो उनको तो मालूम ही ने कितना जमाना हुआ तो वहाँ भी देखिए उस वाख़े में बाश्या दर गया था किन लोगों से जो कि वो नौजवान थे ना इमान लाए उसको डर था उनके थोड़े से नौजवानों का इमान लाना उसकी पूरी सल्तनत पलटाने के लिए काफी था ये आपकी एज की ताखत है ये आप कर सकते इस एज के अंदर जो कि दूसरे लोग नहीं कर सकते हैं तो इस बात को भी समझना इसी तरह जो है असाब गदूत एक वाकिया खुरान में अगर आपको पढ़ना है तो सूरे बुरूज सूरा नमर 85 सूरे कहफ सूरा नमर 18 है इसके आप शुरूबाद पढ़िए इता सूरे बुरू सूरा नमर 85 है तो उसमें एक वाकिया कि एक लड़के ने नौजवान लड़का था मतलब मेबी बाओ 10 कितनी एज नहीं लेकिन इतना भी नहीं कि वो शादी वाला हुआ इतना बड़ा लेकिन अबाओ 10 था हो नौजवान था उसने अपनी जान देकर पूरे एक किंगडम पूरे एक कंट्री को इसलाम की दावत अकिली अपनी जान देकर और पूरे कंट्री एमान ला लिया क्यों इमान ला लिया उस एक नौजवान ने अपनी जान दी और पूरे कंट्री को इसलिए कि उस उसने जब एमान लाया तो उस वक्त का किंग जो अपने आपको गौड बोलता था उसने मारने की कोशिश की वो सबसे उंचे पहाड़ा पे में को खड़े करो और एक तीर निकालना ठीक एरो निकालना और उसको लेकर जो है मेरे सर में मारना सब लोगों के सामने लगे तो मैं मेरूंगा किंग ने मुला रही बहुत अच्छी बाते मार देता हूं इसके वज़े से इमान ला लिया इसने फ इमान देकर सारे किंग्डम पूरे मुल्क को इमान की दौलत देकर चला गया लड़की था नहों कितना हुशार था और से ही फाइदा उठा लिया उसको उतने लोग इमान लाने का भी सवाब मिलेंगा और आखरत में इंशाला उसके लिए जन्द तो पकी है इसलिए कि हदी लेकिन उस यूथ ने देखिक इतना बड़ा कारना उन्जाम दिया तो आपकी उमर ऐसी होती है इस उमर में आप क्या कर सकते हैं मानों आपको बहुत बड़े-बड़े कारना में अंजाम दे सकते हैं तो अपने इंपोर्टन्स पहले समझी आप कौन है ऐसा नहों कि नहीं इत में अभी तो बहुत पढ़ना है जब देखेंगे अभी तो यह तो इजी क्या हुई अभी तो फना हरे ऐसा सुझते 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 क्या है ऊओंगो अंगा अवर आंवा गार तरहें आपका चेहरा बिल्कुल एक जैसा है यहां कुछ तो भी कब्ला कब्ला कल छाना पिर थोड़े बड़े गा ऐसी सugस्में आप समझ में पाएंगे अपने हमेर चेहे और उढ़े गड़े जब की आपके ओवस्तोड़ी सी मोटी हो जाएंगी आपके हाइट और लंभी हो जाएंगी और सौच्टेसे, आप Çokलेचे अपने hall शूचे सबाईगी आरप बड़े और आप बेट पे लेटे हैं और ऐसी बगर सोचे समझे दुनिया से हम चला जाएंगे इसलिए कि हमने कभी सोचे निया उम्मार में सोचने की थी बस अभी तो चेंज है अभी तो बहुत वागत वागी है अभी तो बच्चे है अभी तो 11 years 12 years 8th है अभी तो ग्राजवेशन 10th पोस्ट ग्राजवेशन ने डॉक्ट्रेट फिर जाव है यही समझ रहे आप से लेकिन हम नहीं जानते ना मैंने इसलिए बला ना कि ताइम कभ खतम होंगा आप भी नहीं जानते मैं तो जो टाइम है उसका सहीं हम को यूज करना इस बात को हम को समझना अब जवानी बहुत